हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू एक्जाम एलप आज की वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं हिमांचल प्रदेश जर्नल नौलेज का टॉपिक हिमांचल प्रदेश में प्रशाशन से रिलेटिड पचिस अफ्जेक्टिव कोश्चन की और इनी अफ्जेक्टिव कोश्चन से हम इस टॉपिक के इंपॉर्टेंट थिरोटिकल पॉर्शन को भी कवर करने वाले हैं हिच पी गॉर्मेंट के दवारा जितने भी कॉमेटिशन एक्जाम कंड़क्ट करा जाते हैं उनमें हर बार इस टॉपिक से एक या दो नम्बर के कॉश्चन बनते हैं और वीडियो के अंत में मैं आपसे एक कॉशन पोचने वाला हूँ जिसका अंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना किसी देरी की हिमांचल प्रदेश लोग सेवा आयोग हिमांचल प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिशन का प्रतम अध्यक्ष कॉण था इस कुशन का राइट अंसर है लेटेनेंट जनरल के एसक टोच लेटेन्ट जनरल के एसक टोच हिमांचल प्रदेश लोग सेवा आयोग के प्रतम अध्यक्ष थे। इसके अलावा हिमांचल प्रदेश लोग सेवा आयोग की स्थापना 1974 को की गई थी और इसका मुख्य कार्या प्रशाशनिक सेवा की प्रिक्षाओं का आयोजन करना है। सेलेक्शन कमिशन की स्थापना 1998 को की गई थी और इसका मुख्य कार्या क्लास थी की नियुक्तियां करना है। लोग युक्त नियुक्त किया गया था। हिमांचल प्रदेश का उच नियालया नीमन में से किस शेहर में है। इस क्वेशन का राइट अंसर है शिमला। हिमांचल प्रदेश उच नियालया शिमला शेहर में स्थीत है। और हिमांचल प्रदेश उच नियालय की स्थापना 1974 को की गई थी। और इसके पहले मुख्या नियाय देश थे मिर्जा हमिदुला बेग। 1951-52 में हुए भारत के पहले आम चुनाव में मतदान करने वाला पहला व्यक्ति कौन था। इस क्वेशन का राइट अंसर है कलपा के श्याम चरण नेगी थे। 15 अप्रेल 1948 हिमांचल प्रदेश का गठन हुआ था तो उस समय इसमें कितने जिले थे। इस क्वेशन का राइट अंसर है 4 15 अप्रेल 1948 को जब हिमांचल प्रदेश का गठन किया गया था तो उस समय इसमें चार जिले थे। चमबा, मंडी, महासु और सिर्मौर 1966 तक हिमांचल प्रदेश में कितने जिले थे। और 1960 को किन और हिमांचल प्रदेश का चठवा जिला बना। एक नुवंब्र 1960 को पंजाब का पुन्र गठन किया गया उसके बाद हिमांचल प्रदेश में चार नए जिले बने। कांगडा, लहाउल स्पिती, कुल्लू और शिमला। 1922 में 2012 से हिमांचल प्रदेश के जिलों का पुन्र गठन किया गया और उसमें कांगडा से दो नए जिलों का निर्माणू, हमीरपूर और उन्ना और शिमला और महासू से दो जिले बनाएगे शिमला और सोलन। इस तरह, 1966 तक हिमांचल प्रदेश में 10 जिले थे और 1922 के पुन्र गठन के बाद हिमांचल प्रदेश में 12 जिले थे। किस वर्ष हिमांचल प्रदेश गोश्रेणी राज्य बना। हिमांचल प्रदेश 1951 को गोश्रेणी राज्य बना। देखिए, उनिसो हड़ताली से उनिसो इकावन तक हिमाचल प्रदेश मुख्या आयुक्त प्रांत रहा, उनिसो इकावन से उनिसो चपन तक हिमाचल प्रदेश गोश्रेणी राज्य रहा, और उनिसो चपन से उनिसो कतर तक हिमाचल प्रदेश केंदर शाशित प्रदेश रह पंजाब के पहाड़ी क्षेत्रों को हिमान्चल में मिलाने की मांग वाली कमेटी की अध्यक्षता किसने की इस क्वेशन का राइट अंसर है हुकम सिया हुकम सिया ने पंजाब के पहाड़ी क्षेत्रों को हिमांचल में मिलाने की मांग वाली कमेटी की अध्यक्षता की थी 1948 में जब हिमांचल प्रदेश बना तो उसमें शामिल होने वाली सबसे चोटी रियासत कौन सी थी क्षेत्रफल के अधार पर इस कोशन का राइट अंसर है कुठार कुठार 1948 में हिमांचल प्रदेश में शामिल होने वाली क्षेत्र फल के अधार पर सबसे चोटी रियासत थी हिमांचल प्रदेश को कब संग राज्यक्षेत्र बनाया गया संग राज्यक्षेत्र का अर्थ है केंदर शाशित प्रदेश हिमांचल प्रदेश को 1 नुवंबर 1956 को संग राज्यक्षेत्र बनाया गया था हिमांचल प्रदेश की स्वर्ष मुख्या आयुक्त प्रांत बना इस क्वेशन का राइट अंसर है 1948 हिमांचल प्रदेश 1948 को मुख्या आयुक्त प्रांत बना और हिमांचल प्रदेश 1948 से 1951 तक मुख्या आयुक्त प्रांत रहा इस समय हिमांचल प्रदेश में तीन मुख्या आयुक्त रहे और हिमांचल प्रदेश के पहले मुख्या आयुक्त थे NC में ता मार्च 1952 को हिमांचल प्रदेश का पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बना इस क्वेशन का राइट अंसर है मेजर जनरल हिमत सिया मेजर जनरल हिमत सिया एक मार्च 1952 को हिमांचल प्रदेश के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर उप राजयपाल बने थे 1952 में जब पहली बार हिमांचल प्रदेश में विधान सभा का चुनाव हुआ था तो उसमें हिमांचल प्रदेश में विधान सभा की कितनी सिटे थी इस क्वेशन का राइट अंसर है 36 1952 में जब पहली बार हिमांचल प्रदेश में विधान सभा का चुनाव हुआ था तो उसमें हिमांचल प्रदेश में विधान सभा की कुल सिटे 36 थी और 1952 में कॉंग्रेस पार्टी ने विधान सभा का चुनाव जीता था कॉंग्रेस पार्टी ने चत्ती सीटों में से 26 सीटें जीती थी और डॉक्टर यश्वन्त सियाँ प्रमार कॉंग्रेस पार्टी की और से प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री बने थे हिमाचल प्रदेश विदान सवा की प्रथम महिला स्पिकर अध्यक्ष कौन थी तो देखे हिमाचल प्रदेश विदान सवा की प्रथम महिला स्पिकर विद्या स्टोक्स थी इसके अलावा चंद्रिश कुमारी हिमाचल प्रदेश की प्रथम महिला थी जिसने राज्य सवा और लोग सवा दोनों सद्दनों में हिमाचल प्रदेश का प्रतनिधित्व किया थ किटनी सिठें विधान सबा में अनसूचित जाती के लिए अरक्षित है? Is question का राइ rocket answer है स्तारा और अनसूचित जन जाती के लिए 3 सिठे अरक्षित है हिमांचल पर देश में विधान सबा की कुल सिठे 68 लोगसबा के लिए हिमांचल परदेश से सबसे अधिक बार कौन निर्वाचित हुआ इस क्वेशन का राइट अंसर है केडी सुल्तानपुरी केडी सुल्तानपुरी लोगसबा के लिए हिमांचल परदेश से सबसे अधिक बार निर्वाचित हुआ है केड़ी सुल्तानपुरी हिमांचल प्रदेश से लोग सभा के लिए छे बार निर्वाचित हो चुके हैं हिमांचल प्रदेश का पहला राज्यसभा सदस्या कौन था इस क्वेशन का राइट अंसर है चिरंजी लाल वर्मा चिरंजी लाल वर्मा हिमांचल प्रदेश राज्यसभा के प्रथम सदस्या थे इसके अलावा रोशन लाल हिमांचल प्रदेश से सबसे अधिक बार राज्यसभा के सदस्या रह चुके हैं निमलिक्त में किसे मरनो प्रांथ परमवीर चकर से समानित किया गया इस कोशिन का राइट अंसर है मेजर सोमनात शर्मा मेजर सोमनात शर्मा को मरणो प्रांत परमवीर चकर से समानेत किया गया था यदि हम मेजर सोमनात शर्मा की बात करें तो इनका संबंध हिमानचल प्रदेश के कांगडा डिस्टिक से है और इन्हें मिश्ण कश्मीर 1947 के लिए परमवीर चकर से समानेत किया गया था मेजर सोमनाथ शर्मा भारत के प्रतम परमवीर चकर विजेता है देखे हिमाचल प्रदेश में मेजर सोमनाथ शर्मा के अलावा कैपटन धन्चिया थापा, कैपटन बिकरम बत्रा और राइफल मेन संजे कुमार को भी परमवीर चकर से समानेत किया जा चुका है बिलासपूर डिस्टिक से है कैप्टन धनसियां थापा को 1962 चीन युद्ध के लिए और कैप्टन बिक्रम बत्रा और राइफल मैन संजय कुमार को 1999 कारगिल युद्ध के लिए परमविर चकर से समानित किया जा चुका है हिमाचल प्रदेश के किस व्यक्ति को पहला विक्टोरिया क्रोस प्रापत हुआ इस क्वेशन का राइट अंसर है जमादार लाला राम को प्रथम विक्टोरिया क्रोस प्रापत हुआ था देखे जमादार लाला राम का समंद हिमाचल प्रदेश की हमिरपूर डिस्टिक से है इसके अलावा हिमाचल प्रदेश से बंडारी राम जिनका समंद बिलासपूर डिस्टिक से है को भी विक्टोरिया क्रोस से समानित किया जा चुका है विक्टोरिया क्रोस ब्रेटिश सेना का सर्वोच पुरसकार है हिमाचल प्रदेश की प्रथम मैला राजयपाल कौन थी? इस कौशन का राइट अंसर है शीला कॉल शीला कॉल हिमाचल प्रदेश की प्रथम मैला राजयपाल थी और शीला कॉल उनिसो पेचानुवे के दोरान हिमाचल प्रदेश की प्रथम मैला राजय पाल बनी थी हिमाचल प्रदेश में राजय सभा की पहली मैला सदस्या कौन बनी इस कोशन का राइट अंसर है लीला देवी लिला देवी हिमांचल प्रदेश में राज्य सभय की पहली मैला सदस्या बनी थी और यदियम लिला सेट की बात करें तो लिला सेट भारत में मुक्या नियादीश के पद पर नियुक्त होने वाली प्रतम मैला थी हिमांचल प्रदेश में विधानसवा की सरवादिक सीटे किस जिले में है हिमांचल प्रदेश में विधानसवा की सरवादिक सीटे कांगडा जिले में है कांगडा जिले में विधानसवा की 18 सीटे और उसके बाद मंडी में विधानसवा की 10 सीटे और उसके बाद शिम्बला म के शास्टों और प्रजामंडल के प्रतिनी दियों की जनवरी например 1948 में ुपनी प्रचन विष्ट का अध्यक्ष कौन था। इस Certion दूर्गा सिया शिम्व्ला की घुम्क्री बेटर चुर्ण ग्ला में करते इस एधिक्ष के शास्टों और प्रजामंडल पुत्री कमान, आर्मी प्रशिक्षन कमान, इन में से कोई नहीं. इस क्वेशन का अंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है. आज की वीडियो में हमने बात की हिमांचल प्रदेश जनल नौलेज के टॉपिक, हिमांचल प्रदेश में प्रशाशन से रिलेटिड 25 इंपोर्ट नहीं किया है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसे ही वीडियो का फाइदा उठाने के लिए. आज के वीडियो में बस इतना ही, थैंक्स वर वाचिंग, जय हिंद, जय भारत.